जो सपाकारियाल्य पटा रहता था पोस्टरों सी अब अखिलेश ने सपाकारियाल्य से क्यों हटवा दिये? रामचरित मानस और शूत्र वाले पोस्टर जानिये क्या है बड़ाकर? समाजवारी पार्टी परमोक अखिलेश यादप अब विवाद, बयान बाजी और धारमिक बुद्दों पर अपने नेताओं के खिलाफ सक्त नज़र आ रहें इसका असर भीते दिनों पार्टी द्वारा जारी किये गए लेटर में भी दिखा उससे पहले दो नेताओं को पार्टी से निकाल कर उन्होंने इस पर संदेश दे दिया कि जिसका असर अब दिखने भी लगा है दरसल रामचरित मारस विवाद के बाद लखनव समेथ कई जगव पर सफ़ा दफतर के बाद रामचरित मारस और शुद्र वाले पोस्टर लगे थी लेकिन इसके बाद शिवपाल सिंग यादव और रामगोपल यादव ने स्वाइपरसाद मोरे के ब्यान से खुद को अलग कर लिए जिसके बाद इसका अज़र अखलेश यादव ने सक संदेश दिया अब इसका असर साफ तोर पर दिखने लगा है जब रामचरित मारस पर स्वाइपरसाद मोरे ने विवालित व्यान दिया था उसके बाद लखना उस्तित सपाकार्या लेंगे बाद उनके समर्थान पोस्टर लगाए गई थी अगर हम यह कह रहे हैं कि भई यह गाली हो सकता है उसमें दी गई हो आज व्योहारिक नहीं है इसलिए इस अंच को प्रतबंधित कर दिया जाए निकाल दिया जाए हमने रामायर प्रची का टिपड़ी नहीं की हमने किसी भगवान किसी धर्म राम प्रची का टिपड़ी नहीं की हमने चोपाई कि उस अंच पर टिपड़ी की जिस अंच में देश की समस्त महिलाओं आदवार्शियों दलितों पिछणों तथा कथित चातुर वड़ के चोथे पायदान पर खड़े शुद्र समाज को अब मानित कंड़े का काम किया गया है उस अंच को निकाल लेगी बागत अंच की इसके अत्री कुछ नहीं है वो बात मैं आपसे नहीं पूछूँगा मैं यह कहूँगा कि वो चौपाई एक वार हमें पढ़के सुना दो क्या पढ़के सुना सकते हो मुझे बताओ और फिर मैं मुख्षंदीजी से पूछने जा रहा हूँ कि मैं सुद्र हूँ के नहीं हूँ इसके बाद फिर सपाकार्य लेके बार शुद्र वाले पोस्टर लगाई वे तब कई नेताओं ने अपने पोस्टर लगाए और नाम के आगे शुद्र लगा दिया लेकिन अब बीते दिनों में अखिलेश यादवने निविवादों पर सक्त रुख दिखाया है उन्होंने पहले दो नेताओं को पार्टी से बार का रास्त दिखा दिया इसके बाद एक पत्र जारी कर कारे करताओं और नेताओं को चेतावनी दे दी उन्होंने सभी को धारमिक मुद्दों पर ब्यान बाजी नहीं कर दे और इससे दूर रहने को कहा है अब इसका असर लखनू के सपा दफ्तर पर भी देखने को मिला है दफ्तर के बार से सभी नेताओं ने अपने पोस्टर हटा लिए माना जा रहा है कि अखलेश यादव के सक्त रुख को नेताओं के लिए नसीहत के तोर पर है बता दे कि इस विवात को लेकत सपा को विरोधी दल घेरने में लगे हुए थी जिसके बाद से सपा ने वो पत्र जारी किया था तो आप इस वीडियो पर अपने राह दीजिए और जुड़े रहिए हेडलाइन सुतर प्रदेश के साथ